नमस्कार, स्वागत है आपका dtv bharat में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। बिहार में 24 सीटों पर MLC चुनाव होने वाला है, जिसको लेकर सरगर्मियां तेज है। सभी राजनीतिक दल लगे हुए हैं कि अपनी पार्टी को कैसे मजबूत किया जाए और इसी क्रम में राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष या यूं कहे केंद्रीय मंत्री Pashupati Paras ने NDA से एक मांग कर दी है और वो मांग एक ये की है कि उन्हें भी एक सीट चाहिए, वो हाजीपुर की सीट। क्या है पूरी खबर, हम आपको विस्तार में बताते हैं। दरअसल बिहार में विधान परिषद के 24 सीटों पर होने वाले चुनाव के लिए सभी दलों की तरफ से दावेदारी की जा रही है। अब इसमें राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी भी शामिल हो गया है। पार्टी अध्यक्ष व केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने एक खास सीट की डिमांड जेडीयू और बीजेपी से की है। पार्टी की तरफ से बताया गया है कि राष्ट्रीय लोजपा हाजीपुर सीट के लिए अपने उम्मीदवार उतारना चाहती है। अब देखना यह है कि Pashupati Paras की चाहत पूरी होती है या नहीं। जानकारी के मुताबिक NDA की प्रमुख सहयोगी राष्ट्रीय लोजपा को विधान परिषद चुनाव में एक सीट देने की बात सामने आई थी। अब पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्रवण अग्रवाल ने इस इकलौती सीट की जानकारी साझा कर दी है। उन्होंने बताया है, पार्टी ने हाजीपुर सीट की मांग की है। इसके लिए मौखिक तौर पर सीएम नीतीश कुमार, बीजेपी के बिहार प्रभारी भूपेंद्र यादव और प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल से पार्टी के सीनियर नेताओं की भी बात हो चुकी है। प्रवक्ता के मुताबिक पिछली बार के चुनाव में पार्टी ने हाजीपुर के साथ साथ सुपौल, नालंदा और आरा से अपने उम्मीदवार उतारे थे। फिलहाल हाजीपुर को छोड़कर बाकी के सीटों पर पार्टी ने अपना दावा पेश नहीं किया है। बता दें, हाजीपुर हमेशा से ही लोजपा का गढ़ रहा है। चाचा Pashupati Paras और भतीजे चिराग पासवान की लड़ाई में हुए इस पार्टी के बंटवारे से पहले हाजीपुर लोजपा की परंपरागत सीट रही है। हालांकि विधान परिषद के पिछले चुनाव में लोजपा के उम्मीदवार हार गए थे। स्थानीय स्तर पर होने वाले MLC के इस चुनाव में सहरसा की सीट भी लोजपा के हाथ में थी। वहां से नूतन सिंह चुनाव जीतकर MLC बनी थी। मगर बता दें, नूतन सिंह ने एमएल लोजपा छोड़कर बीजेपी का दामन थाम लिया था। इस सीट पर अब पारस की पार्टी अपना दावा नहीं कर रही है। तो अब जो MLC चुनाव होने वाला है, इसको लेकर Pashupati Paras ने NDA से मांग कर दी है। अब देखिए, NDA में बीजेपी है, जेडीयू है, हम है और साथ साथ वीआईपी है और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी NDA का हिस्सा बताती है खुद को और साथ साथ NDA का सपोर्टर भी बताती है कि हम NDA के सपोर्टर हैं। और इसी क्रम में अब Pashupati Paras ने ये मांग करती है, एक तरीके से NDA सरकार से, नीतीश कुमार से, बीजेपी से ये मांग कर दी है। अब देखिए, बिहार में MLC चुनाव होने वाला है, इसको लेकर सभी जो राजनीतिक दल है वो लगे हुए हैं कि अपनी पार्टी को कैसे मजबूत किया जाए। जहां राजद और कांग्रेस एक दूसरे में एक तरीके से यूं कह सकते हैं दोनों की बन नहीं रही है, अलग-अलग है और अपने राजनीतिक दलों को मजबूत कर रहे हैं कि कैसे MLC चुनाव लड़ा जाए। राजद भी अपने जीत का दावा कर रही है, वहीं दूसरी तरफ NDA भी लगा हुआ है कि कैसे जीता जाए। बीते दिन हम आपको बता दें, कुछ दिनों पहले की बात है जब जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने राजद पर तंज भी कसा था। तो अब पशुपति पारस जो है वो मांग कर रहे हैं NDA से सीट के लिए, और अभी तक हालांकि अभी कुछ खुलकर सामने नहीं आया है क्या सीट है क्या नहीं, लेकिन पशुपति पारस यहाँ मांग कर रहे हैं MLC चुनाव में अपनी सीट के लिए, वो भी हाजीपुर। और जैसा कि हमने आपको बताया, लोजपा जो है उसकी हमेशा से पकड़ हाजीपुर में रही है। जब बंटवारा नहीं हुआ था पार्टी का, जब दोनों पार्टी अलग-अलग नहीं थी, चिराग पासवान की और पशुपति पारस की, तब भी हाजीपुर ही उनका था। और अब वापस से पशुपति पारस हाजीपुर की मांग कर रहे हैं। हालांकि अब देखने वाली बात होगी कि इससे NDA की तरफ से क्या कुछ कहा जाता है, क्या सीट मिलती है पशुपति पारस को, ये देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए dtvbharat. धन्यवाद।